Good morning and Assalamu alaikum. In today's lecture, we will discuss double entry system of accounting in depreciation or for depreciation. देखिए, जो सिंपल डेप्रिसिएशन की एंट्री है वो कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले हम ये क्रिएट करते हैं कि हमने एसेट ख़रीदा। ये एसेट की परचेज ऑफ एसेट की एंट्री है। Asset account debit, cash credit. Munawar purchased a car by cash. So what is the double entry? Car debit, cash credit, या accounts payable credit, trade payable credit. ठीक है, कार मैंने अपने लिए ख़रीदी है, अगर कार मैंने बेचने के लिए ख़रीदी होती तो परचेज को डेबिट करते, तो फिर डेप्रिसिएशन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। फिक्स एसेट्स पर डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं हम। You get the point? Fix assets पर हम डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं। तो जनाब मैंने एक कार ख़रीदी, कार डेबिट कैश क्रेडिट। अब मैंने पूरा कार, अब मैंने पूछा भाई कार की कॉस्ट क्या है, उसने बताया कार की कॉस्ट है नौ लाख रुपए। फिर मैंने उससे पूछा कि यार ये मुझे बताएं ये कार कितने अरसे चलेगी, उसने कहा नौ साल चलेगी। तो मैंने सोचा एक साल का डेप्रिसिएशन है एक लाख रुपए, नौ साल का डेप्रिसिएशन है नौ लाख रुपए, तो नौ साल के बाद कार की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। फिर मैंने पूछा कि भाई अगर ये नौ साल के बाद कार की वैल्यू जब ज़ीरो हो जाएगी तो उस वक्त मुझे मार्केट से कितने पैसे मिलेंगे? उसने कहा भाई आप उस वक्त तो कुछ नहीं मिलेगा, आप इसको नेटी जेटी में बहा देना, नेटी जेटी का पुल है ना केमाड़ी पर, आप उसमें बहा दीजिएगा। मैंने कहा चलो ठीक है भाई। तो मुझे ये पता चला कि मेरी कार जो थी वो नौ लाख रुपए की थी, उसको मैंने नौ लाख का ख़रीदा। तो डबल एंट्री क्या बनाई, asset account debit cash credit नौ लाख से, ये पहली एंट्री बनाई। और इस एंट्री को मैंने दो हज़ार और दस के अकाउंट में, एसेट के अकाउंट में पोस्ट कर दिया कि एसेट डेबिट और कैश को मैंने क्रेडिट कर दिया। दो हज़ार दस की बात हो रही है। इसके बाद क्या हुआ कि दो हज़ार दस जब ख़त्म हुआ, at the end of two thousand ten मैंने एक एंट्री बनाई डेप्रिसिएशन एक्सपेंस की। तो इसका मतलब मैंने गाड़ी को यूज़ किया, तो मैंने क्या एंट्री बनाई, डेप्रिसिएशन एक्सपेंस डेबिट और allowance for depreciation credit. Allowance को क्यों क्रेडिट किया, इसलिए कि एसेट की वैल्यू गिरी। तो जब एसेट की वैल्यू गिरती है तो हम कार को क्रेडिट नहीं करते, एसेट को क्रेडिट नहीं करते। According to historical cost concept हम क्या क्रेडिट करते हैं, हम अलाउंस या प्रोविजन अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं। यहाँ तक समझ में आ गई बात, राइट। एक साल गुजर गया, कोई कहे कि पहले साल का एक्सपेंस कितना है, मैंने कहा पहले साल का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है एक हज़ार, एक लाख रुपए। तो कोई पूछे क्यों एक लाख रुपए, तो मैंने, मैं कहूँगा भाई मैंने एक सर्विसेज ली, गाड़ी चलाई, अक्रूअल कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जब तुम सर्विसेज लो तो एक्सपेंस रिकॉर्ड करो। तो मैंने उस वक्त ये सब, ये जो आप इस वक्त मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो इस वक्त एक स्लाइड भी देख रहे हैं अपने अपने स्क्रीन्स पर। ये जो बातें अब मैं कर रहा हूँ ये स्लाइड से पहले की बातें कर रहा हूँ कि कुछ हुआ था ऐसे कि मैंने एसेट ख़रीदा, उसका मैंने डेप्रिसिएशन एक्सपेंस निकाला। वो एक्सपेंस क्यों निकाला? क्योंकि मैंने गाड़ी को यूज़ किया। गाड़ी को जब मैं यूज़ करूँगा तो यकीनी तौर पर मुझे एक्सपेंस चार्ज करना पड़ेगा। डेप्रिसिएशन एक नॉन कैश एक्सपेंस है, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि मैंने एक साल गाड़ी चलाई और फिर मैं उस दुकान पे कहा आप क्या गाड़ी थी यार, मज़ा आ गया, ये एक लाख रुपए ले लो, हैं, ऐसा थोड़ी होगा कोई। लेकिन एक्सपेंस रिकॉर्ड होगा, इनकम स्टेटमेंट में जाएगा वो एक्सपेंस, और जो प्रोविज़न जो है वो क्रेडिट हो जाएगा कहाँ, बैलेंस शीट में। तो पहले साल हम एसेट की वैल्यू को कम करके दिखाएंगे और वो वैल्यू दिखाई जाएगी कितनी, cost nine hundred thousand minus allowance या प्रोविज़न या क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन, वो कितना होगा, एक लाख। अब दिन गुजरते गए, पहला दिन, पहला साल गुजरा, दूसरा गुजरा, तीसरा गुजरा, चौथा गुजरा। चौथे साल के एंड में मेरे हर साल का एक्सपेंस तो एक लाख ही था क्योंकि स्ट्रेट लाइन मेथड इस्तेमाल कर रहा हूँ। लेकिन चार साल में मेरा टोटल जो प्रोविज़न बन गया था वो बन गया था कितना, चार लाख रुपए। और चौथे साल के आखिर में, यानी पाँच, मुझे कहना चाहिए पाँचवें साल के शुरू में, अगर कोई मुझसे पूछे कि एसेट की कॉस्ट कितनी थी, अब मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इस स्लाइड से, एसेट की कॉस्ट कितनी थी, तो एसेट की कॉस्ट जो थी वो दो, आ, आ, हर साल का एक्सपेंस जो है वो लाख लाख रुपए ही होगा, हर साल का एक्सपेंस तो लाख रुपए होगा, लेकिन प्रोविज़न बढ़ता जाएगा। तो पाँचवें साल के शुरू में, अभी पाँचवें साल का एक्सपेंस नहीं कैलकुलेट किया, पाँचवें साल के शुरू में मेरे एसेट की जो ओपनिंग वैल्यू थी वो मैं अपने टी अकाउंट में दिखाऊंगा, और वो ओपनिंग वैल्यू वही होगी जो कि होगी नौ लाख, कम करके नहीं दिखाऊंगा। टी अकाउंट में कभी भी बुक वैल्यू नहीं दिखाते, बैलेंस शीट में दिखाते हैं, बैलेंस शीट में दिखाते हैं। एसेट अकाउंट के अंदर एसेट की हिस्टोरिकल कॉस्ट पर जो वैल्यू आई थी वही दिखाऊंगा। तो मेरी वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी, नौ लाख होगी एसेट अकाउंट में। लेकिन जो प्रोविज़न का टी अकाउंट बनेगा उसके अंदर चार लाख होगी, क्योंकि प्रोविज़न बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के चौथे साल के एंड तक चार लाख हो गया। और चौथे साल के एंड तक चार लाख होने का मतलब पाँचवें साल के शुरू में चार लाख मौजूद है। तब कहानी कुछ यूँ मौजूद है कि एसेट अकाउंट में तो दस नौ लाख मौजूद है पाँचवें साल के शुरू में, और प्रोविज़न अकाउंट के अंदर चार लाख मौजूद है साल के शुरू में, पाँचवें साल के शुरू में। अब सुने, तो अगर कोई आपसे ये पूछे कि पाँचवें साल के शुरू में एसेट की बुक वैल्यू कितनी है, तो आप कहेंगे दस लाख, सॉरी नौ लाख एसेट की कॉस्ट थी, माइनस चार लाख हमने कर दिया तो पाँच लाख बच गया। ये पाँच लाख बच गया, ये एसेट की बुक वैल्यू बच गई।
हुआ कुछ ऐसे, अब स्टोरी चेंज करते हैं। हुआ कुछ ऐसे कि उस साल मुझे एक कस्टमर मिल गया, शुएब भाई मिल गए मुझे। शुएब भाई ने मुझे कहा, sir Munawar, I want to buy this car from you, ठीक है, मैं ये एसेट आपसे ख़रीदना चाहता हूँ। ये देखिए पार्टिसिपेंट्स के अंदर हमारे पास कुछ हमारे दोस्त आ गए हैं, तो मुनव्वर जानू कैसे हैं, तो ये जो है हमारे दोस्त इस तरह की मोहब्बत वाली बातें करते रहते हैं, तो आप इनको बाहर निकालें। तो ये असल में जूम में ये होता है ना कि they do not understand कि हम लोग जो है बेसिकली Pakistan के लिए काम कर रहे हैं, Pakistan के बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, हम खुद भी Pakistan हैं, ये सब भी Pakistan है, तो ऐसे लोग आ जाते हैं and they basically disturb the session. तो हमें इनको भी लेके चलना है, इनको इज्जत से बाहर निकाल दें। तो बॉटम लाइन क्या हुई बेसिकली? बॉटम लाइन ये हुई कि हमने एसेट्स को क्या किया, हमारे पास एसेट की बुक वैल्यू कितनी बच गई, हमारे पास एसेट की वैल्यू बच गई, कॉस्ट हमारे पास थी नौ लाख, उसमें से हमने चार लाख माइनस की तो पाँच लाख हमारे पास एसेट की बुक वैल्यू बच गई पाँचवें साल के शुरू में। और पता ही चला कि पाँचवें साल के शुरू में मुझे शुएब भाई मिल गए, उन्होंने कहा सर मुनव्वर मैं आपसे ये एसेट छः लाख में ख़रीदने को तैयार हूँ। अब आप सुने, ये जो छः लाख में वो मुझसे ख़रीदने के लिए तैयार हैं, तो अब मुझे कैलकुलेशन करनी है। उस कैलकुलेशन का नाम है कैलकुलेशन ऑन गेन और loss on disposal. Calculation for gain और लॉस ऑन डिस्पोजल। मैं रिपीट करता हूँ, कैलकुलेशन फॉर गेन और लॉस ऑन डिस्पोजल। अब ये कैसे बनेगी कैलकुलेशन, इसके बाद इसकी डबल एंट्री हम सीखेंगे। Number one, cost of asset कितनी है? Cost of asset, cost of asset है नौ लाख रुपए। लेस प्रोविजन, अब तक कितना प्रोविजन निकल चुका है? चार लाख प्रोविजन निकल चुका है। तो हमने नौ लाख में से चार लाख निकाले तो कितने बचे? पाँच लाख। इसका नाम होगा book value of the asset. इस बुक वैल्यू में से हम माइनस करेंगे छः लाख जो मुझे मार्केट से मिले, शुएब भाई ने दिए, वो दिए कितने? छः लाख। तो बुक वैल्यू में से वो जो छः लाख माइनस करेंगे उसका नाम होगा सेल प्रोसीड। हमने सेल प्रोसीड माइनस कर दी पाँच लाख में से छः लाख, तो पाँच में से छः गए तो पाँच में से छः नहीं जा सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये मुझे गेन हो गया, तो ये एक लाख का कहलाएगा gain on disposal. You get the point? Gain on disposal कितना बना? एक लाख का बन गया। तो ये थी कैलकुलेशन। अब इसकी डबल एंट्री, चार डबल एंट्री है, समझनी है अच्छे से। इन डबल एंट्री को समझने के लिए हमें ये समझना है कि यहाँ पर हम एक टेम्प्रेरी अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, एक ऐसा अकाउंट जिसका नाम है इंटरमीडिएट अकाउंट। खुलेगा और बंद हो जाएगा, खुलेगा और बंद हो जाएगा। इस अकाउंट को हम, हम जो नाम देंगे वो नाम देंगे डिस्पोजल अकाउंट, और इसमें चार एंट्रीज ये बनेगी। नंबर वन, एसेट रहा या चला गया? चला गया। तो एसेट को उसकी कॉस्ट से हम क्रेडिट कर देंगे, asset credit nine hundred thousand. Asset account बंद हो जाएगा, कोई और एसेट नहीं ख़रीदा है। हमने ये अज्यूम किया है कि हमारे पास ओपनिंग बैलेंस आ गया था नौ लाख रुपए, उस नौ लाख को हमने क्रेडिट कर दिया, एसेट अकाउंट बंद।
तो क्रेडिट कर दिया एसेट को और एक नया अकाउंट खुलेगा, उसका नाम होगा डिस्पोजल अकाउंट। सारी एंट्रीज डिस्पोजल में जाएंगी। तो डबल एंट्री क्या बनेगी? पहली डबल एंट्री सुन लें, asset account credit, disposal account debit. अब दूसरी बात, वो जो एसेट था उस पर टोटल प्रोविजन कितना निकला हुआ था अब तक, टोटल अलाउंस कितना निकला हुआ था? वो निकला हुआ था चार लाख। तो सुन लें, जब एसेट को हम डिस्पोज ऑफ करते हैं तो जिस तरह एसेट को क्रेडिट कर देते हैं तो हमें इस प्रोविजन अकाउंट को भी बंद करना होगा। और प्रोविजन अकाउंट कहाँ पर रन कर रहा था? क्रेडिट साइड में। हर साल क्रेडिट साइड में इजाफा होता जा रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, प्रोविजन अकाउंट को डेबिट कर देंगे और डिस्पोजल को क्रेडिट कर देंगे। तो दो एंट्रीज चली गई डिस्पोजल अकाउंट में। Entry number one, asset credit disposal debit, नौ लाख से, कॉस्ट से, बुक वैल्यू से नहीं। दूसरी बात, जो टोटल प्रोविजन था वो कितना था? चार लाख। उस प्रोविजन को क्योंकि क्रेडिट में रन हो रहा था, उस क्रेडिट उसको हमने डेबिट कर दिया चार लाख से, प्रोविजन को डिस्पोजल को क्रेडिट कर दिया। दो एंट्रीज बन गई। थर्ड एंट्री, थर्ड एंट्री क्या है? पैसे भी तो आए ना मुझे, शुएब ने पैसे दिए, कैश डेबिट छः लाख, डिस्पोजल क्रेडिट छः लाख। इसका मतलब कैश जब आएगा तो हम एसेट की कॉस्ट को नहीं छेड़ेंगे, बल्कि जो पैसा आएगा उसको डेबिट करेंगे। Cash debit, disposal credit. अब तक डिस्पोजल में तीन एंट्रीज चली गई, एक कॉस्ट की, एक अलाउंस की और एक कैश की। पहली एंट्री थी डिस्पोजल डेबिट एसेट क्रेडिट, दूसरी एंट्री थी प्रोविजन डेबिट डिस्पोजल क्रेडिट, तीसरी एंट्री थी cash debit disposal credit. I repeat, पहली एंट्री थी कॉस्ट से बनी, एसेट क्रेडिट नौ लाख, डिस्पोजल डेबिट नौ लाख। दूसरी entry provision for depreciation debit चार लाख और प्रोविजन क्रेडिट चार लाख। I repeat, मैंने वही डेबिट क्रेडिट कर दिया। पहली entry asset account credit disposal debit कितने से? नौ लाख से। दूसरी एंट्री प्रोविजन को क्लोज करना है, एसेट क्लोज हो गया, प्रोविजन को क्लोज करना है। प्रोविजन कितना पड़ा है? प्रोविजन पड़ा है हमारे पास चार लाख, वो क्रेडिट में पड़ा है, तो प्रोविजन डेबिट चार लाख, डिस्पोजल क्रेडिट चार लाख। डिस्पोजल के साथ घुमा घुमा के बात कर रहे हैं हम, हैं। अगली एंट्री पैसे आए, कैश डेबिट छः लाख, डिस्पोजल क्रेडिट छः लाख। तो अगर आप डिस्पोजल अकाउंट को आप देखेंगे तो उसके अकाउंट में पहली जो एंट्री थी उसमें नौ लाख डेबिट में पड़ा था डिस्पोजल अकाउंट में, और जो दूसरी एंट्री थी उसमें छः लाख क्रेडिट में पड़ा है और चार लाख भी क्रेडिट में पड़ा है। चार लाख प्रोविजन की वजह से प्रोविजन डेबिट और डिस्पोजल क्रेडिट, और कैश की वजह से छः लाख कैश डेबिट और डिस्पोजल क्रेडिट, तो छः और चार दस लाख। इसका मतलब प्रोविजन अकाउंट में दस लाख क्रेडिट साइड में पड़े हैं। तो अगर प्रोविजन अकाउंट में ज़्यादा पड़े हों क्रेडिट साइड में तो इसका मतलब गेन, अगर प्रोविजन अकाउंट में डेबिट साइड पर पड़े हों ज़्यादा तो इसका मतलब लॉस।
तो हम क्या करेंगे कि नौ लाख जो क्रेडिट में, दस लाख जो क्रेडिट में पड़े थे उसमें से नौ लाख को जब माइनस करेंगे तो एक लाख हमारे पास नज़र आएगा एज ए गेन। तो डबल एंट्री एक और बनेगी और डिस्पोजल को बंद करेंगे, वो डबल एंट्री बनेगी डिस्पोजल अकाउंट डेबिट, अब वो जो गेन अकाउंट क्रेडिट और डिस्पोजल अकाउंट डेबिट, वो जो हमारे पास यहाँ पर चार लाख एक आए थे और छः लाख दूसरे आए थे, क्रेडिट साइड पे दस बने थे और डेबिट में सिर्फ नौ पड़ा था, तो उस नौ में एक लाख और इजाफा हो जाएगा, तो एंट्री बनेगी डिस्पोजल अकाउंट डेबिट, यहाँ भी दस हो गया वहाँ भी दस हो गया, दो एंट्री से दस आया था, एक एंट्री में नौ था, एक और हमने डेबिट किया, तो आखिरी एंट्री बनी डिस्पोजल अकाउंट डेबिट एक लाख और गेन ऑन डिस्पोजल क्रेडिट एक लाख। इस तरह डिस्पोजल अकाउंट बंद हो गया और ये गेन जो होगा ये ट्रांसफ़र हो जाएगा कहाँ पर, इनकम स्टेटमेंट में। और आप चाहें तो एक एंट्री और बना सकते हैं कि gain account debit, profit and loss account credit या इनकम समरी क्रेडिट। इस तरीके से ये चार एंट्रीज बनती हैं और हमारा एसेट निकल जाता है बैलेंस शीट से और उसका प्रोविज़न भी निकल जाता है। हाँ, अगर हमारे पास बाकी एसेट्स हों तो उन एसेट्स को हम दिखाते हैं बैलेंस शीट के अंदर और उनका प्रोविज़न भी दिखाते हैं बैलेंस शीट में। ये आपने सीखी double entry system of accounting और आप इसके लिए चैप्टर नंबर 27 बिजनेस अकाउंटिंग वन का फ्रैंक वुड का जो लेटेस्ट लेटेस्ट एडिशन है वो देखेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम।